हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। और दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता हूं, तो आप लोग भी मेरे वीडियोज़ को कृपया लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं सभी वीडियोज़ को ज़रूर देखिए, सभी वीडियोज़ काफ़ी हेल्पफुल है और आपकी English ज़रूर इम्प्रूव होगी। तो दोस्तों आज का वीडियो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और दोस्तों एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करेंगे, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे लिंक्स मिल जाएंगे। So friends, without wasting much time, let's get started now.
Hello दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग एक इम्पोर्टेंट टॉपिक पर लिखने जा रहे हैं, तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल है, कृपया इस वीडियो को पूरा जरूर देखेंगे। और दोस्तों यदि आप अपनी English को सुधारना चाहते हैं, इम्प्रूव करना चाहते हैं, तो आप लोग सभी मेरे चैनल के साथ बने रहिए। और मेरे चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिए। आपको इम्पोर्टेंट प्लेलिस्ट्स के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप लोग सभी एक बार जरूर चेकआउट करेंगे। साथ ही दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है ऑल राउंड नॉलेज। दोस्तों आज का पहला सेंटेंस है, स्कूल मैगजीन स्कूल का एक महत्वपूर्ण भाग है। तो यहां पर लिखेंगे the school magazine is an important part of the school. The school magazine is an important part of the school. यह साल में एक बार प्रकाशित होता है या दोस्तों प्रकाशित किया जाता है। इस तरीके के सेंटेंस को हमेशा पैसिव वॉइस में लिखते हैं। तो मान लीजिए कि यह प्रकाशित किया जाता है, it is published, it is published एक बार, वंस, साल में, in a year. It is published once in a year. School magazine के जरिए विद्यार्थी अपनी लिखने की कला को निखार सकते हैं या फिर सुधार सकते हैं। और यहाँ पर के जरिए के लिए थ्रू यूज करेंगे। और दोस्तों यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है, विद्यार्थी यानी कि स्टूडेंट्स।
can improve या फिर ग्रो, आप यहाँ पर डेवलप भी लिख सकते हैं, इनहेंस भी लिख सकते हैं, अपनी लिखने की कला को देयर राइटिंग स्किल्स स्कूल मैगजीन के जरिए through the school magazine. Students can improve their writing skills through the school magazine. इसमें कहानियां, कविताएं, निबंध इत्यादि होते हैं। मान लीजिए दोस्तों एक बॉक्स है और बॉक्स के अंदर बहुत कुछ है, तो वहां पर आप कंटेन यूज कर सकते हैं। मान लीजिए कि ग्लास में पानी है तो द ग्लास कंटेन्स वाटर। तो उसी प्रकार इसमें कहानियां, कविताएं, निबंध इत्यादि होते हैं। तो यहाँ पर ईट एक तरह सब्जेक्ट है, it contains stories, poems, essays etcetera. It contains stories, poems, essays etcetera. इसे कुछ विद्यार्थियों और शिक्षकों के द्वारा लिखा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर है लिखा जाता है, यानी कि पैसिव वॉइस में है और सिंपल प्रेजेंट टेंस में है। दोस्तों जैसे मान लीजिए मुझे पढ़ाया जाता है, आई एम टॉट, तो इसे लिखा जाता है it is written, it is written कुछ विद्यार्थियों और शिक्षकों के द्वारा by some students and teachers. It is written by some students and teachers. एक लेखक प्रकृति और समाज के बहुत बड़े पर्यवेक्षक होते हैं, यानी कि ऑब्जर्वर होते हैं, क्लोजली ऑब्जर्व करते हैं। तो यहां पर लिखेंगे a writer is a great observer of nature and society. A writer is a great observer of nature and society. हमें सृजनशील बनना चाहिए और दूसरे की नकल नहीं करनी चाहिए। तो यहाँ पर एक तरह से एडवाइस है और चाहिए है, शुड यूज करेंगे। वी शुड और बनना यानी कि बिकम या be, we should be creative and should not copy others. We should be creative and should not copy others. दूसरे व्यक्ति के विचारों, टेक्स्ट और दूसरे क्रिएटिव वर्क की नकल करना साहित्यिक चोरी कहलाता है। तो दोस्तों इसे इंग्लिश में क्या कहेंगे? पहले हम लोग लिखेंगे copying other persons ideas, texts and other creative work साहित्यिक चोरी कहलाता है, इज कॉल्ड प्लेजियरिज्म। तो दोस्तों प्लेजियरिज्म बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है जिसका अर्थ होता है साहित्यिक चोरी। Copying other persons ideas, texts and other creative work is called plagiarism. School magazine भविष्य के लेखक और उभरते हुए कवियों के लिए एक प्रारंभिक प्रयास है। दोस्तों प्रारंभिक प्रयास, इसे स्टेपिंग स्टोन भी कहा जाता है। एक फ्रेज है स्टेपिंग स्टोन। और उभरते हुए यानी कि एक तरह से खिलते हुए, बडिंग, और इसे इमर्जिंग भी कहा जाता है, इमर्जिंग प्लेयर, उभरते हुए खिलाड़ी। दोस्तों यहां पर लिखेंगे school magazine is the stepping stone भविष्य के लेखक और उभरते हुए कवियों के लिए, for the future writers and the budding poets. School magazine is the stepping stone for the future writers and the budding poets. विद्यार्थी अपने लेखन को प्रिंट में देखकर खुश हो जाते हैं। तो दोस्तों यह सिंपल प्रेजेंट टेंस में है। लेखन को या फिर रचना को आप राइटिंग भी लिख सकते हैं। राइटिंग नाउन की तरह भी यूज होता है। तो यहाँ पर सब्जेक्ट है विद्यार्थी यानी कि स्टूडेंट्स खुश हो जाते हैं, become happy to see their writing, और यहाँ पर प्रिंट में इन प्रिंट, यानी एक तरह से पेपर में छपे हुए देखकर खुश हो जाते हैं। Students become happy to see their writing in print. इस प्रकार स्कूल मैगजीन विद्यार्थियों को भविष्य में अच्छे लेखक बनने में मदद करती है। इस प्रकार यानी कि thus the school magazine helps the students अच्छे लेखक बनने में to become good writers in future. Thus the school magazine helps the students to become good writers in future. प्रत्येक विद्यार्थी को किसी न किसी टॉपिक पर लिखने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। तो यहाँ पर जरूर चाहिए यानी कि मस्ट, प्रत्येक विद्यार्थी, एवरी स्टूडेंट। दोस्तों जब भी एवरी और ईच का यूज करते हैं तो उसके बाद आने वाला नाउन हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होता है, कभी भी एवरी स्टूडेंट्स नहीं होगा, यानी कि एस ऐड नहीं करेंगे। Every student must try to write on some topic. Every student must try to write on some topic. I hope dear students and friends कि आज का यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों आप लोगों को एंड स्क्रीन के रूप में बहुत सारे वीडियोज नजर आ रहे होंगे, किसी एक पर क्लिक कीजिए और सभी वीडियोज को जरूर देखिए। साथ ही दोस्तों आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, मेरा यूजर आईडी है all round knowledge. All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day.